दोस्तों, किसी देश के प्रधानमंत्री पर पहली बार एक्सटॉर्शन माने जबरदस्ती वसूली का आरोप लगा। Electoral Bond में यह खुलासा हो गया है कि मोदी सरकार कहने पर कोई गुरेज नहीं कि लुच्चे लफंगर की तरह बड़ी-बड़ी कंपनियों से हफ्ता वसूलने का काम करती आ रही है। इसमें बिल्कुल गुंडों की तरह पहले कंपनियों को डराया धमकाया गया और बाद में Electoral Bond के जरिए बीजेपी को पैसा देने पर मजबूर किया गया और जो मोदी सरकार के आगे झुके नहीं उन कंपनियों से सरकारी प्रोजेक्ट्स या तो छीन लिया गया या फिर उस कंपनी को मोदी जी के परम मित्र अडानी द्वारा टेक ओवर करवाया गया। आज का ये पूरा रिपोर्ट वीडियो देखने के बाद आपको तय करना है कि मोदी जी पर लगे एक्सटॉर्शन का आरोप सही है या गलत है। तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देश नीति पर।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, हमारी सरकार, नरेंद्र मोदी की सरकार, दिन दहाड़े ऑन कैमरा ऑन पेपर हफ्ता वसूलती आ रही है। इसका खुलासा सुप्रीम कोर्ट में अब हो गया। किस तरह से गुजराती कॉरपोरेट लॉबी को फायदा पहुंचाने के लिए जो अन्य कॉरपोरेट लॉबी है उनका नामो निशान मिटाने की कोशिश की गई, इसका खुलासा अब हो चुका है। भयंकर भयानक एक खेल खेला जा रहा है जिसके बारे में सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, मैंने आपसे कहा है ना कि पहले ही कंपनियों को डराया गया, धमकाया गया, उन्हें Electoral Bond के जरिए बीजेपी को फंड देने पर मजबूर किया गया और जो ये काम नहीं किया, मोदी के आगे झुका नहीं, उन कंपनियों पर अडानी द्वारा उन्हें टेक ओवर करवाया गया। पहले आपको उस रिपोर्ट के बारे में बताती हूं जहां कंपनियों को डराया गया, धमकाया गया, जो मोदी के आगे झुके नहीं। ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स का डंडा सिर्फ विपक्षी नेताओं पर ही नहीं दोस्तों, बड़े-बड़े बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट के ऊपर भी पड़ता है, कंपनियों पर पड़ता है। रिपोर्ट के मुताबिक जिस दिन बड़ी-बड़ी कंपनीज में छापे पड़ते हैं, दूसरे ही दिन वो भाजपा की पार्टी फंड में इनका चंदा पहुंच जाता है। रिपोर्ट देखिए दोस्तों, केंद्रीय एजेंसियों की छापेमारी के बाद 30 कंपनियों ने भाजपा को 335 करोड़ रुपए का चंदा दिया। रिपोर्ट में कहा गया कि चुनाव आयोग के रिकॉर्ड में यह आया, केंद्रीय जांच एजेंसियों की कार्रवाई और वित्तीय रिकॉर्ड के एक पैटर्न की ओर इशारा करता है। रिपोर्ट के मुताबिक 23 कंपनियों जिन्होंने 2014 से पहले छापे वाले साल तक भाजपा को एक भी चंदा नहीं दिया, वो छापा पड़ते ही भारतीय जनता पार्टी को एक करोड़ रुपए का चंदा दे दिया। इनमें से चार कंपनियां ऐसी हैं जिन्हें जिन्होंने छापा पड़ने के चार महीनों के भीतर ही नौ करोड़ रुपए पार्टी को दिए। ये आंकड़े उन कंपनियों के हैं जिन्होंने पिछले दस साल में एक करोड़ से भी ज्यादा का चंदा भाजपा को दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक जितने भी कंपनियां हैं इन्होंने कभी इससे पहले 2014 से पहले भारतीय जनता पार्टी को फंड नहीं किया, Electoral Bond नहीं खरीदा, चंदा नहीं दिया। लेकिन जैसे ही जैसे ही इन पर ईडी, सीबीआई या इनकम टैक्स की रेड शुरू होती है, तुरंत दूसरे ही दिन ये भारतीय जनता पार्टी के लिए एसबीआई पहुंच जाते हैं और भारतीय जनता पार्टी के नाम का Electoral Bond खरीदते हैं। भारतीय जनता पार्टी को रिश्वत देती हुई ये कंपनियां नजर आती हैं, जो भाजपा को पहले से ही, इसमें से कम से कम छह कंपनियां हैं जो पहले से भाजपा को चंदा दे रही थी, लेकिन उन पर फिर भी छापे पड़े और छापे पड़ने के बाद वो जो रकम वो दिया करते थे भारतीय जनता पार्टी को चंदे के तौर पर, वो रकम बढ़ जाता है। यानी अगर एक करोड़ दिया करते थे तो छापेमारी के बाद वो पांच करोड़ तक पहुंच जाता है। मतलब दोस्तों आप समझ गए होंगे कि किस तरह से एक, आप कह सकते हैं कि एक्सटॉर्शन, हफ्ता वसूली की कोशिश की जा रही थी। बड़ी बड़ी कंपनियों को भाजपा सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स द्वारा टारगेट कर रही थी ताकि या तो वो हफ्ता वसूली बढ़ाए, जो रकम वो भेंट के तौर पर भारतीय जनता पार्टी को देती है वो बढ़ाए, और उनमें से जो भारतीय जनता पार्टी को चंदा नहीं देती थी ऐसी कंपनियों पर प्रहार किया गया। या फिर कुछ कंपनियां ऐसे भी हैं जो शायद विपक्ष को, शायद कांग्रेस को, शायद टीएमसी को, चाहे किसी आम आदमी पार्टी, किसी दूसरे पार्टी को फंड किया करती थी, उन पर ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स के रेट जैसे पड़ते हैं, तुरंत दूसरे ही दिन वो भारतीय जनता पार्टी के पास हाथ जोड़कर पहुंच जाती है और उन्हें इनाम के तौर पर, उन्हें आप कह सकते हैं कि इनाम नहीं, माने उन्हें बख्शा जाए, उन कंपनियों पर ईडी, सीबीआई का रेड ना चले, उन्हें बख्शा जाए, इसके चलते भारतीय जनता पार्टी को वो चंदा देने लगती है। ऐसी कंपनियों के बारे में दोस्तों खुलासा तो हो चुका है। अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार या मोदी सरकार एक दूसरे तरीके से भी काम करती है। जैसे कि इन लोगों ने तो भारतीय जनता पार्टी के सामने हार मान लिया तो इन्हें छोड़ दिया जाता है। अब मैं बताऊंगी कि किस तरह से मोदी के आगे ना झुकने वालों का हश्र जो है मोदी सरकार करती है। अडानी को बेची गई हर एक सरकारी संपत्तियों पर सवाल तो उठता रहा। जैसे जैसे अडानी को धर दबोचा जा रहा है या Electoral Bond का पर्दा जो है फाश होता चला जा रहा है, वैसे वैसे मोदी और अडानी के बीच का जो संबंध है वो टेंशन में आ रही है।
आंध्र प्रदेश के नेल्लोर जिले में एक पोर्ट का नाम है कृष्णपट्टनम। यहाँ के मालिकों पर 2018 में इनकम टैक्स की रेड पड़ती है। जाहिर सी बात है, इनकम टैक्स का मामला काफी दूर तक जाता है और कृष्णपट्टनम के मालिकों के साथ भारतीय जनता पार्टी का कुछ खासा कनेक्शन नहीं था। अब ऐसे में 2020 को अडानी इस बंदरगाह की 75% हिस्सा खरीद लेते हैं या उनसे खरीदवाया जाता है। 2021 में अडानी ने पूरे के पूरे बंदरगाह को ही खरीद लिया 2800 करोड़ रुपए में। तब से अब ये सवाल उठता रहा कि अडानी ने जितनी रकम देकर के इस पोर्ट को खरीदा उससे कई गुना ज्यादा कीमत इस पोर्ट की है, लेकिन पहले से ही मालिकों पर आईटी की रेड चालू थी, इसीलिए अडानी के लिए सौदा काफी मुनाफेदार साबित हुआ या मुनाफा करवाया गया। लेकिन ये कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती। 2020 दिसंबर एसीसी अंबुजा अल्ट्राटेक सीमेंट पर रेड पड़ती है। मामला आगे चलता रहा। फिर 2022 दिसंबर में अडानी बहुत ही कम कीमत पर एसीसी और अंबुजा सीमेंट का स्टेक खरीद लेते हैं। यहां भी पहले से कंपनी के मालिकों पर रेड चल रही थी, इसीलिए यहां भी सौदा काफी मुनाफेदार हुआ, क्योंकि UltraTech cement ACC Ambuja cement के साथ या उनके मालिकों के साथ भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता मंत्रियों का उठना बैठना नहीं था। कुछ समझ में आ रहा है दोस्तों? मतलब सरकारी जांच एजेंसी रेड मार रही है, उसी कंपनी को अडानी कम कीमत पर खरीद रहे हैं। और आरोप ये लगा कि पहले तो भारतीय जनता पार्टी उन्हें डराकर धमकाकर पैसा वसूलने की कोशिश की Electoral Bond के जरिए, लेकिन ये एसीसी अंबुजा सीमेंट वाले राजी नहीं हुए तो जाकर के अडानी द्वारा इस कंपनी को खरीदवाया गया। ऐसा लग रहा है कि जैसे अडानी के लिए सरकारी जांच एजेंसी ब्रोकर की तरह काम कर रही है, लेकिन खेल किस तरह से खेला जा रहा है इसे समझना जरूरी है। पहले कंपनियों पर रेट बढ़ी, कंपनी की कीमत घट रही है, फिर कम कीमत पर सरकारी बैंकों से कर्जा लेकर के अडानी उन कंपनियों को टेक ओवर कर रहे हैं। मतलब सब कुछ के पीछे सरकार जो है ये समझ आ रही है। अब जो टेक ओवर वाली कहानी आपको बताने जा रही हूं वो महज इत्तेफाक नहीं हो सकती। साल 2020 जुलाई का महीना, मुंबई एयरपोर्ट की देखरेख करने वाली जीवीके ग्रुप के खिलाफ सीबीआई केस रजिस्टर करती है। एफआईआर के मुताबिक जीवीके ग्रुप पर गलत तरीके से 705 करोड़ रुपए हासिल करने और सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने का आरोप लगा। आरोप यह भी लगा कि जीवीके ग्रुप के साथ भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का उठना बैठना नहीं है। इसके बाद ईडी की नजर इस पर पड़ती है। जीवीके ग्रुप उपाध्यक्ष संजय रेड्डी के घर पर ईडी की छापेमारी हुई और फिर एक महीने के भीतर जीवीके ग्रुप ने अडानी को मुंबई एयरपोर्ट की हिस्सेदारी बेच दी। फिर सरकार ने मुंबई एयरपोर्ट को अडानी ग्रुप के हाथों में ही सौंप दिया और पहले से जीवीके ग्रुप पर सीबीआई ईडी का केस रजिस्टर था, इसीलिए यहां भी सस्ते भाव पर अडानी ने मुंबई एयरपोर्ट में जीवीके ग्रुप की 74% हिस्सेदारी बड़े सस्ते भाव पर खरीद ली। अब आगे आगे सरकारी एजेंसियां, पीछे पीछे अडानी ग्रुप।
पहले सरकारी एजेंसियों ने छापेमारी करके कंपनीज के रेट को गिराया, अडानी ने उसे खरीदा, उसी तरह से खेल जो है चलता रहा। पहले नरेंद्र मोदी की सरकार ईडी सीबीआई के जरिए उन पर छापेमारी शुरू की, फिर माना यह जा रहा था जिनके साथ, जिन्होंने मोदी जी के साथ या उनकी पार्टी के साथ संबंध को अच्छा बना लिया या सौदा कर लिया, डील कर ली, डील पक्की हो गई कि ठीक है Electoral Bond के नाम पर, चंदे के नाम पर हमने आपको इतने करोड़, हम आपको इतने करोड़ रुपए देंगे। जब ये डील पक्की हो गई तो उन्हें छोड़ दिया गया, और जिन्होंने ये डील पक्की नहीं की, जो मोदी के आगे नहीं झुके, उनके लिए तो अडानी जी है। दोस्तों, अडानी और मोदी के इस प्रयास को कोई नहीं रोक पाया। मोदी अडानी गठबंधन जो है वो एक अलग तरीके से सरकार चला रहा है। और सबसे बड़ी बात, अब Electoral Bond का मामला जैसे जैसे सामने खुलता चला जा रहा है, प्याज की तरह परत दर परत उसका खुलता चला जा रहा है, उसी तरह से इन इत्तेफाकों का जो एक बोझ सरकार के कंधों पर फिलहाल है, वो देखकर लगता है सरकार की हालत जो है ना बुरी तरह से टाइट हो गई है, क्योंकि अडानी के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार का संबंध जो है वो अब खुल गया है। पहले तो मामले को एकदम एक लाइन में अगर मैं कह दूं तो यही है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स के जरिए तमाम बड़ी-बड़ी कंपनियों, स्टेक होल्डर्स और सरकारी प्रोजेक्ट्स पर काम करने वाली सभी कंपनियों पर ईडी, सीबीआई के जरिए रेड डलवा रही है। और जब वो Electoral Bond के जरिए भारतीय जनता पार्टी को चंदा देने से, डील करने से इनकार कर रही है, तो उन्हें अडानी द्वारा खरीदवाया जा रहा है। तो मामले को आप समझ गए होंगे। अब आप समझिए या आप खुद विचार करें कि क्या वाकई नरेंद्र मोदी पर जो एक्सटॉर्शन यानी हफ्ता वसूली का आरोप लग रहा है बड़े स्तर पर, क्या ये सही है या गलत है? आप अपनी राय कमेंट कर हमारे साथ शेयर कीजिएगा। बाकी इसी तमाम खबरों को बार-बार कहती हूं कि निष्पक्षता के साथ, पूरी पड़ताल के साथ, एनालिसिस के साथ, वेल रिसर्च के साथ पाने के लिए देशनीति को दोस्तों सब्सक्राइब करें। और जाते-जाते एक बात और कहूंगी कि देशनीति को इस वक्त आपकी सपोर्ट की सबसे ज्यादा जरूरत है। जहां हर कोई मीडिया सरकार के आगे सर झुका करके खड़ा है, वहां पर देशनीति बेबाक और बेखौफ होकर बुलंद आवाज के साथ आप तक सच को पहुंचाने का फर्ज निभा रहा है। ऐसे में आपका भी फर्ज बनता है कि आप देशनीति को भरपूर सपोर्ट करें, फ्री जर्नलिज्म को अपना सपोर्ट दें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।